ओम शांति। हम अध्यात्म के मार्ग पर अग्रसर हैं। हमें अपनी सर्वोच्च स्थिति को प्राप्त करना है तो चित्त को बहुत ही निर्मल बनाना है। देखिए, निर्मल शब्द ही कितना सुंदर है, चित्त निर्मल, शांत। किसी के लिए कुछ भी बुरी भावना नहीं, नफरत नहीं, ईर्ष्या नहीं, क्रोध नहीं, बदले की फीलिंग नहीं। ऐसा निर्मल चित्त जो अपने को भी बहुत प्रिय लगे और दूसरों को भी आकर्षित करे। तो हमें चेक करना है, अपने पे एक नज़र डालनी है। हम निर्मल बनते जा रहे हैं, चित्त शीतल हो रहा है, कर्मेंद्रियाँ शीतल हो रही हैं, मुख भी निर्मल, जीभ भी निर्मल, आँखें भी निर्मल, सब निर्मल हो जाए, अंग अंग निर्मल हो जाए, ऐसी श्रेष्ठ स्थिति हमें बनानी है। बहुत सूक्ष्म चेकिंग की जरूरत है, क्योंकि कलयुग के अंत तक आते आते मनुष्य ने अपनी भावनाओं को दूसरों के लिए बहुत बिगाड़ा है। बहुत ज़्यादा निगेटिविटी हर एक के अंदर भरी हुई है। मैं महान आत्मा हूँ, मुझे तो सबको देना है, मैं दाता विधाता वरदाता हूँ, मैं पूर्वज हूँ। हम इन स्वमानों का जरा अभ्यास करें और अपने अंदर ये गुड फीलिंग भरते चलें। हमसे सभी को ऐसे वाइब्रेशंस पहुंचे जो दूसरों के चित्त शांत होते जाएं, उन्हें बहुत अच्छे फीलिंग होती जाए, क्योंकि कलयुग में सबको एक दूसरे से निगेटिव एनर्जी ही मिल रही है, बुरा बुरा मिल रहा है। हम ही बाबा के ऐसे बच्चे हैं जो सबको अच्छा अच्छा देते हैं। हमें अपने इन कर्तव्यों को भूलना नहीं चाहिए, इसलिए अपने चित्त को ऐसा निर्मल पवित्र बनाएं। पवित्रता इसमें इम्पोर्टेंट है, जो सबको सुखदाई वाइब्रेशंस मिले। हमारे वाइब्रेशंस पाते ही उनका अग्नि में जलता हुआ चित्त शांत हो जाए। तो पवित्रता से अंग अंग को शीतल करना है और सुगंधित भी बनाना है। हमें बहुत प्रसन्न रहना है।
हमारा बड़ा सब्जेक्ट है सदा अविनाशी खुशी में, अतीन्द्रिय सुखों के झूले में झूलते रहना। संसार में तो ये शब्द किसी को पता भी नहीं है कि अतीन्द्रिय सुख भी कुछ सुख होता है क्या। सबसे बड़ा सुख जिसको परमानंद भी कहते हैं, वो अतीन्द्रिय सुख है। खुशी उसका पहला स्वरूप है, परंतु मनुष्य की खुशी को नष्ट करने वाली अनेक बातें आती हैं। पर पहले हम चेक करें, हमारा माइंड बहुत सेंसिटिव तो नहीं है, नाजुक, कि जरा सी बात हुई और पारा डाउन हो गया। हमारे मन में कुछ सूक्ष्म सी इच्छाएं और तृष्णाएं तो नहीं हैं जो पूर्ण नहीं हो रही हैं और खुशी गुम हो जाती है। हम इतने कमज़ोर तो नहीं हैं कि किसी ने कुछ बोल दिया हमारे लिए और दो चार दिन के लिए हमारी खुशी नष्ट हो गई। हमें ये सूक्ष्म चीज़ें स्वयं में अच्छी तरह चेक करनी है। फिर खुशी के संकल्पों को मन में लाना है। जिन्हें भगवान मिल गया हो वे ही खुश नहीं रहेंगे तो कौन रहेगा। जिनके पास संपूर्ण श्रेष्ठ ज्ञान हो वो भला खुश क्यों नहीं होंगे। जिन्हें प्राप्तियों के भंडार मिले हो वो यदि खुश नहीं होंगे तो और कौन होगा। जिन्हें रोज पढ़ाने के लिए स्वयं भगवान आते हो उन जैसा खुश नसीब और कौन होगा। आँख खुलते ही जिनका मिलन परम सदगुरु परम पिता से होता हो उनके भाग्य के तो भला क्या कहने। चिंतन करें। चिंतन हमारी प्रसन्नता को बढ़ाता है, व्यर्थ चिंतन प्रसन्नता को छीन लेता है। पर चिंतन प्रसन्नता के लिए बहुत बड़ा आघात है। हम इन सब से बचें, अपनी खुशी को वैल्यू दें, क्योंकि ये बहुत बड़ा खजाना है। हमारा खुशनुमा चेहरा सबको बाबा की ओर आकर्षित करेगा। तो आइए हम खुशियों के झूले में झूलें, हमारा चेहरा खुशियों से चमकता रहे और सब बाबा से सुंदर प्रेरणाएं लेते रहें। ओम शांति।